सभी साथियों का हिंदी सत्र में स्वागत है। आज हमारे साथ में भाग्यशाली जाधव दीदी है और दीदी अपने शेयरिंग को रखेगी। भाग्यशाली दीदी लेक्चरर है in computer engineering department at Pimpri Chinchwad polytechnic का जो मतलब पूना के यहाँ पे है। दीदी ने उनका फर्स्ट यूएचवी वर्कशॉप जुलाई 2021 में किया था और तब से दीदी यूएचवी प्रपोजल्स को आ, समझने का और जीने का प्रयास कर रही है। जी जी वॉलंटियरिंग के बहुत सारे एक्टिविटीज में अपनी भागीदारी को निभा रही है, जैसे वीडियो एडिटिंग, पीपीआई कॉलिंग और वेस्टर्न रीजन की वीकली मीटिंग्स में भी जो मीटिंग्स है वहाँ पे भी दीदी का काफ़ी एक्टिव रहती है। तो भी मैं दीदी को आमंत्रित करता हूँ कि वो अपनी शेयरिंग को रखें। दीदी, ओवर टू you.
जी नमस्ते भैया, नमस्ते कुमार भैया, शर्मिला दीदी, सुनील भैया, तारा प्रसन्ना भैया, यशवंत भैया, नमस्ते सभी को। वो आज मेरी ये बैच एट की जो शेयरिंग है वो मैं अपने संक्षिप्त परिचय से स्टार्ट करती हूँ। मेरा नाम है भाग्यशाली विक्रम जाधव। मैंने masters in engineering in computer science and engineering की पढ़ाई की है। मैं पिंपरी चिंचवड पॉलिटेक्निक पुणे इस कॉलेज में बतौर लेक्चरर काम कर रही हूँ। घर में मेरे पति जॉब करते हैं टाटा मोटर्स कंपनी में। बड़ी लड़की गौरी वो फर्स्ट ईयर की पढ़ाई कर रही है। छोटी लड़की गायत्री नाइन्थ स्टैंडर्ड में है और लड़का अनीश वो फिफ्थ स्टैंडर्ड में पढ़ता है। नेटिव प्लेस में आ, मेरे मम्मी पापा, सासू माँ, देवर देवरानी, उनके बच्चे सब स्थित है। दो भाई है मुझे छोटे, वो पूना में स्थित है, वो भी जॉब करते हैं, उनकी भी फैमिली, उनका भी सब मेरे रिलेटिव सुखपूर्वक जी रहे हैं। तो यूएचवी की जो जर्नी है मेरी स्टार्ट हुई, मैंने five day online faculty development programme किया था इंट्रोडक्टरी जुलाई 2021 में। उसके बाद फिर मैंने रिफ्रेशर पार्ट वन किया अप्रैल 2022, फिर फेस टू फेस एफडीपी किया मैंने नागपुर में जुलाई 2022 में। फिर उसके बाद मैं वीकली मीटिंग में ज्वाइन हुई, फिर मॉर्निंग मीटिंग मैंने बैच फाइव से ज्वाइन की और उस से अभी मैं लगातार जुड़ी हुई हूँ। और मॉर्निंग मीटिंग का मुझे बहुत उपयोग उपयोग या बहुत लाभदायी रही ये मीटिंग, बहुत सारे डिस्कशन से क्लैरिटी बनने में बहुत हेल्पफुल रही। दूसरा जो पॉइंटर है, अभ्यास एक और दो से क्या समझ बनी। यहाँ पे मैं ये समझ पा रही हूँ जो मैं खुद को अभी आ, समझ पा रही हूँ तो मेजरली इस बार मैं क्यों आई हूँ, मैं यहाँ, मैंने ये जन्म लिया है, क्यों आई हूँ मैं यहाँ, मेरा क्या उद्देश्य है, क्या पर्पस है मेरी लाइफ का। मुझे काफी बार भी लगता पहले भी, ऐसे तो मैं खा पी कर चल दूंगी तो नहीं, मैं आ, आई तो हूँ, मुझे तो कुछ करना है, मुझे खुद को डेवलप करना है। कहीं तो ये मुझ में पता था कि आत्मा, ऐसे शब्द पहले मैं यूज किया करती थी, उसकी जो डेवलपमेंट है, उसका जो विकास है वो बहुत जरूरी है। ये बात मुझ में कहीं तो पहले से थी। तो मुझे बार बार लगता अरे मुझे ऐसे तो नहीं जाना है, मैं अपनी लाइफ का अगर एंड करूं तो कुछ तो मुझे लगे अरे हाँ मैंने किया, कुछ तो किया। तो वो जो है क्या करना है, क्या मतलब मैं क्यों आई हूँ, वो जो मेरा लाइफ का पर्पस है, हाँ मैं ढूंढ ही रही थी, बट वो जो सही मायने में समझना, ढूंढने की कोशिश, और मुझे लग रहा है यहाँ मैं जुड़कर वो मैं मतलब हासिल कर सकती हूँ, वो मेरा जो पर्पस है मेरे यहाँ आने का, वो मैं साध्य कर सकती हूँ यहाँ जुड़कर। ये क्लैरिटी अभी काफी हद तक मुझ में बन रही है। और बीच में थोड़ी टाइम के लिए थोड़ी डिसहारमोनी मुझ में बनी थी, तो काफी मैं ऐसे इनएक्टिव सी हो गई थी, फील काफी ऐसे लगता ही नहीं था अभी क्या करना है, छोड़ दो, ऐसे इनएक्टिव हो गई थी। बट जैसी जैसी मेरी लाइफ का पर्पस, अरे हाँ मुझे ये करना है, ये तो इतना सारा काम है मेरे आगे, देखो कितना सारा कुछ समझना है, कितना सारा कुछ करना है सबके लिए, जैसे जैसे ये क्लैरिटी बन रही है मुझ में वो एक्टिवनेस अभी काफी बढ़ रहा है और मुझे अच्छा लग रहा है ये सब कुछ करना। तो इस वजह से ना मैं यहाँ पे काफी गहरे में मैं जुड़ गई जब से ज्वाइन हुई यूएचवी से। ये एक बात अभी काफी क्लियर हो रही है। और पहले से ही मैं अपनी मेरा जो टाइम है, मेरी जो एनर्जी यूटिलाइज करनी है, मैं यहाँ वहाँ बिल्कुल नहीं लगाती और मुझे वो लगाना अच्छा ही नहीं लगता। बट यहाँ यूएचवी के साथ जुड़ के जो मीटिंग्स अटेंड करती हूँ, जो चर्चा मैं सुनती हूँ, जो मैं भी कुछ रखने की, समझने की कोशिश करती हूँ, बहुत ऐसे लग रहा है सार्थकता के बहुत सही अर्थ में सब ये मेरा यूटिलाइज हो रहा है, मेरी टाइम, मेरा टाइम, मेरी एनर्जी, और मैं ऐसे ही इसको आगे करती रहूं और और इंटेंसिटी के साथ मैं करूं, ये मेरी बहुत इच्छा बनती है और ये मेरी कामना भी है। जैसे ही मेरा अभी पर्पस मुझे थोड़ा दिख रहा है तो ऐसे लगता है अरे देखो अभी तो मैं फोर्टी टू इयर्स की बन गई, आगे तो मुझे कितना टाइम मिल सकता है मेरे इस शरीर के साथ, मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव इयर्स तो शायद मिलेंगे। तो इतने ही का टाइम में मुझे इतना खुद को भी विकसित करना है, दूसरों को भी मुझे थोड़ा हेल्प करनी है विकसित होने में, क्योंकि यही एक तरीका है जो सुख दे सकता है अपने से। हाँ, बाहर कोई परतंत्रता नहीं है, ये सभी सीख जाए, सभी सुखी हो, तो इस मायने में मुझे काम करने की भी बहुत जरूरत है।
और फिर लगता है अरे मुझे तो फिर इस शरीर को चलाने के लिए इसका भी फिर मुझे ख्याल रखना पड़ेगा। तो ये जो ज़िम्मेदारी है शरीर के प्रति भी अभी मुझे सही मायने में वो दिख रही है। ये बातें अभी मैं समझ पा रही हूँ। साथ ही साथ अगर मैं कहूँ अपने बारे यूएचवी से पहले तो काफी गड़बड़ी चल रही थी लाइफ में, बहुत मुझमें एंगर, इरिटेशन, बहुत सारी उलझन, बहुत सारा व्यवहार से, दूसरे व्यक्ति के व्यवहार से मैं काफी परेशान हुआ करती थी। वहाँ पे जो अर्थ देना है, जो रियलिटी को देखना है, सामने वाला जो व्यक्ति है वो भी एक सेल्फ है, हाँ, वो भी उसकी भी कुछ मान्यताएँ है, संस्कार है, जो अर्थ देना है, वहाँ पे मैं बहुत गड़बड़ी करती थी। बट अभी ये जो प्रैक्टिस करते हैं हम एक्सरसाइज वन, एक्सरसाइज टू, उससे जो अर्थ देना है, हाँ, वास्तविकता को देखना, हाँ, दूसरा मनुष्य भी सेल्फ और बॉडी का को एग्जिस्टेंस है, इसको मैं अभी अच्छी तरह से देख पा रही हूँ। तो उस वजह से फिर मुझमें जो दूसरे व्यक्ति के व्यवहार से लेकर बहुत सारे क्वेश्चन बनते थे वो काफी हद तक अभी आंसर्ड हो गए हैं। इस वजह से ना वो फिर मेरी एक आराम की स्थिति बन रही है और मैं अपने पे काम कर रही कर पा रही हूँ ठीक ठीक। साथ ही इस बार मैंने मेरी फैमिली की हारमोनी, इस पर भी मेरा थोड़ा ध्यान दिया, काफी हद तक मैं वो भी करने में कर पाई। पहले ऐसे था बिफोर यूएचवी मेरी ही स्थिति ठीक नहीं, मैं इतने में इतनी अपने में ही उलझी हुई हूँ, परेशान हूँ, अंदर से तो कभी तो ऐसे उबल रही होती थी, इतना गुस्सा रहता था, वही वही बातें बार बार याद होना, वही इंसिडेंसेस, अरे क्यों किया उस व्यक्ति ने ऐसे, मैं तो सही ही कर रही थी ना, उसने ही ऐसे किया। और इस वजह से फिर बहुत ऐसे मैं अंदर से मान लो जैसे उबल ही रही रहती थी। और उस वजह से मेरे बच्चे तो इतने छोटे छोटे थे और फिर वो कुछ बात भी करने आ गए तो एकदम से मैं गुस्सा हो गई, एकदम से। फिर बाद में थोड़ा रियलाइज भी होता, अरे थोड़ी गलती हो गई। तो इस वजह से क्या हुआ था फैमिली में, फिर बच्चे जैसे थोड़ा दूर दूर ही रहते थे, थोड़ा सा डरे हुए सहमे हुए ही रहते थे। तो वो बात मुझे फिर काफी नोट हुई जब मैं थोड़ा कंफर्टेबल हो गई, काम हो गई, तो अरे ये देखो ऐसे कुछ हो रहा है बच्चों के साथ। तो फिर मैंने वहां पे भी थोड़ा काम किया। मैं जैसे शांत हो गई, कंफर्टेबल हो गई, अच्छी तरह से उनसे बातें कर रही हूँ, थोड़ा उनके साथ टाइम भी बिता रही हूँ, तो बच्चे ऑटोमेटिकली कंफर्टेबल होने लगे मुझसे बातें करने में, और उससे कंफर्टेबल बातें करने लगे। फिर आके गले लगते हैं, प्यार से कुछ उनका जो एक्सप्रेशन है वो करते हैं। तो फिर मुझे पता लगा कि हाँ अब जो मैं ये कर रही हूँ वो सही चल रहा है। ये एक घर की फैम हारमोनी के रिलेटेड मैंने इतना काम किया। और साथ ही फिर बीच में ऐसे थोड़ा लगा कि मैं ये जो यूएचवी के कंटेंट्स मुझे इतने इम्पोर्टेंट लग रहे हैं तो मेरी फैमिली के लोगों ने भी करने चाहिए, मेरे हस्बैंड ने, मेरे बच्चों ने, बड़ी लड़की ने ऐसे। तो ठीक है, मैं अपना प्रयास जारी रखती हूँ जितना हो सके स्थिति परिस्थिति को देखकर जहाँ कहीं को प्रपोजल को रख दिया करती हूँ। वो भी एक सेल्फ है, उनकी भी कुछ एक जर्नी है, जुड़ेंगे भले अभी नहीं तो बाद में जब भी उनको थोड़ा सा इसकी जरूरत महसूस होगी या थोड़े दिनों के बाद वो भी जुड़ जाएंगे। घर में एक व्यक्ति तो समझदार बने, मेरी योग्यता तो बढ़े, तो मुझ पे काम करना बहुत जरूरी है, वो भी जुड़ जाएंगे। ऐसे समझ अभी अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ भी बन रही है। साथ ही ये लगता है कि मुझे अगर हम प्यार से सही शब्दों के साथ बच्चों को कुछ बातें बताओ, उनको समझाओ तो वो स्वीकारते हैं और रिस्पॉन्स भी देते हैं, ये भी देखा मैंने। और ये लगता है कि मुझे मेरा आचरण जो है वो सही रखते हुए, सही का जीना क्या होता है एक एग्जाम्पल के तौर पर उनके सामने रखने की जरूरत है, तो वो स्वीकारेंगे, स्वीकारते हैं बच्चे, जो सही है उसे स्वीकारा जाता है। तो वो मुझ पे काम करना और मैं इसके साथ जुड़कर अपने में काम करती रहूं, सही का एग्जाम्पल उनके साथ रख, सामने रखूं, ये मुझे अभी समझ आ रही है। साथ ही मैंने ये भी एक काम किया, अपने पर जो ध्यान बना रहता है काफी टाइम के लिए, मैक्सिमम टाइम के लिए मैं अपने ऊपर कैमरा बना कर रखती हूँ, अपने पर ध्यान बनाए रखती हूँ। तो इसके साथ क्या हुआ कि कैमरा बना हुआ है मेरे ऊपर, तो मैं कैसे बात कर रही हूँ, मैं क्या विचार कर रही हूँ, कैसे मेरा व्यवहार, बिहेवियर, हाँ क्या भाव बन रहे हैं, हाँ गड़बड़ी हो गई तो क्या वहां पे मान लिया मैंने था, इस वजह से फिर मेरी स्थिति या मैंने गड़बड़ी की, ये काफी बार मैं देखती रहती हूँ। तो इस वजह से ना क्या हुआ कि हम भी गलतियां करते हैं बहुत बार, अनजाने में होती है। हाँ, मुझसे तो ये मैंने नोट किया कि अनजाने में ही बहुत बार हम गड़बड़ी कर लेते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल लूँ, कॉलेज में मैं गई और कुछ तो मेरे दिमाग में चल रहा है, हाँ जाकर ये काम करना है, ये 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 मेरा अभी बहुत इंपॉर्टेंट काम है, आज ही कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो मैं अपने विचारों में हूँ, कोई तो मेरे फ्रेंड्स मेरे कलीग्स पास हो रहे हैं सामने से और मैंने उनको देखा भी नहीं, हाय हेलो भी नहीं किया, स्माइल भी नहीं दी। तो फिर मुझे पता चला, अरे देखो मैं जैसे काम की व्यस्तता में थी तो मैंने फिर ऐसे रिस्पॉन्स भी नहीं दिया, तो दूसरे से भी ऐसे होता है। जैसे जैसे जितनी जितनी गहरे में मैं अपनी गलतियों को या अपने जो थोड़ा सा बिहेवियर एक्सप्रेशंस में काम करने की जो एक पैटर्न में थोड़ी हम गलतियाँ करते रहते हैं, चूक होती रहती है, जितना मैं अपने में देख पा रही हूँ उतना ही मुझे दूसरे को भी समझने में मदद मिल रही है। जैसे मैं मैं अपनी चूक हो जाती हूँ, वहाँ अपने अपने को मैं कहती हूँ देखो ये तुम्हारे से चूक हो गई ना, वैसे ही दूसरे से भी होती होगी। हाँ, ऐसे मैं वो बार बार अपने को समझाती या समझने की कोशिश करती हूँ। साथ ही अभी और एक बात ये भी मैं देख पा रही हूँ, जैसे मेरे हस्बैंड जो है थोड़ा गुस्सा होते हैं, एकदम आता है उन्हें गुस्सा, या बच्चे भी कभी कभी थोड़ा सा चिढ़ते हैं, गुस्सा होते हैं, तो उनकी जो स्थिति ये बनती है, तो अभी मैं अपोज में गुस्सा नहीं होती या मुझे ऐसे चिढ़ नहीं आती इमीडिएटली जैसे पहले होता था। मेरे हस्बैंड कुछ गुस्सा हो गए तो मैं भी एकदम से गुस्सा हो जाती थी, हाँ, तो अभी वो बिल्कुल नहीं होता है। घर के लोग अगर किसी कारण, हाँ, अगर गुस्सा हो रहे हैं, चिढ़ रहे हैं, आवाज उनका चढ़ा हुआ है, हाँ, बोलने का तरीके में कुछ उनके अप डाउन्स आए या थोड़ा सा हार्शली या थोड़ा सा हमें लगता है ऐसे कुछ भी होता है, तो अभी मैं बिल्कुल चिढ़ती नहीं हूँ। उनकी स्थिति क्या बन रही है, किस किन कारण, किस स्थिति की वजह से या किस कारण वो ऐसे कर रहे हैं, उस पर मेरा ध्यान जाता है। और उसी वक्त अगर हो सकता है तो मैं थोड़ा सा उनको बताती हूँ या बोलती हूँ, या फिर थोड़े टाइम के बाद नेक्स्ट डे क्या हुआ था, क्यों ऐसे हुआ, या वहाँ पे क्या उनको समझ देनी या कुछ रखनी जरूरी है, वो मैं काम करती हूँ। और एक बात यहाँ मैं ये नोट किया मैंने, जब भी ऐसे किसी व्यक्ति की काफी वो मतलब एकदम से बहुत जोर से गुस्सा हो रहा है, तो मुझे ना फील होता है, अरे देखो कितना परेशान हो रहा है ये व्यक्ति, और मुझे दुख भी होता है। और उसी वक्त फिर थोड़ी देर के बाद लगता है अरे मैं ज्यादा भावुक हो रही हूँ शायद। हाँ, क्यों? वहाँ पे मैंने ये भी मान्यता को देखा कि भावुक होकर तो जिया नहीं जाता ना, इतनी भावुकता होकर तो अच्छा नहीं है। फिर मैं वहाँ से फिर हट जाती हूँ। तो ये थोड़ा सा अपने में हमारी जो मान्यताएँ कुछ होने की वजह से कैसे हम किसी व्यक्ति के प्रति थोड़ा सा सेंसिबल होते हैं या उसकी स्थिति को देखकर मुझे थोड़ा सा दुख भी होने लगता है तो मेरी कुछ ऐसे मान्यता आ जाती है और फिर मैं ऐसे न्यूट्रल हो जाती हूँ। ये भी देख पा रही हूँ। पहले ऐसे था ना, मैं काफी दबाव महसूस करती थी। कॉलेज में कुछ काम करना है, वर्कलोड कंप्लीट करके देना है, तो एक थोड़ा दबाव आ जाता था। तो क्यों आता था ये दबाव, इसको मैंने देखा तो आ, काम होगा कि नहीं, ठीक से कर पाऊँगी कि नहीं, अगर ये गलती हो गई, कुछ ये चूक हो गई तो मुझे सुनना पड़ेगा और मुझे तो सुनना अच्छा नहीं लगता ना, तो ऐसे कुछ काफी चलता रहता था। बट अब ये हो रहा है कि कोई बात नहीं, मेरी जितनी योग्यता है मैं उतना प्रयास जरूर करूँगी और इम्प्रूवमेंट के लिए वहां पे स्कोप तो हर वक्त बना ही हुआ है। हाँ, उनसे कुछ सजेशन आते हैं, ठीक है, आ, आ, सही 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 शब्दों में रखेंगे जो मैं आ, चाहती हूँ, मेरा जो एक्सेप्टेंस बना हुआ है उन शब्दों की तरफ, वैसे नहीं आएंगे, कभी थोड़ा गुस्सा भी करेंगे, कोई बात नहीं, इम्प्रूवमेंट के लिए वहां पर अगर स्कोप बताया जा रहा है तो इम्प्रूवमेंट कर लेंगे। हम्म, और मेरे भी संबंधी है ना वो, तो ऐसे फिर अभी बात समझ में आ रही है, तो दबाव थोड़ा कम बन रहा है। मुझ में ना एक गुस्सा या विरोध का जो भाव काफी बना हुआ था वो काफी हद तक कम हुआ है। आ, क्या होता था कॉलेज में आ, कुछ जो हायर अथॉरिटीज जो है मीटिंग में ही आ, काफी बार ऐसे आ, काम को लेकर थोड़ा सा बातें पॉइंट आउट हुआ करती थी। तो जब भी ऐसे होता तो मुझे बहुत विरोध आता था और मैं बात ही नहीं करती थी, कुछ भी नहीं बोलना है ना, क्लैरिफिकेशन देना है कि और कुछ भी नहीं, और फिर बात बंद कर देना, ऐसे किया करती थी। बट अगर अभी ऐसे नहीं करती मैं बिल्कुल भी। कुछ हो गई बात तो उस वक्त अगर हो सकता है तो मैं अपनी बात रखती हूँ, बाद में जाकर भी उनके सामने मेरी जो बात रखनी है, मेजरली कहाँ चूक हो रही है, हाँ, उस बात को मैं समझने की कोशिश करती हूँ, इम्प्रूवमेंट कहाँ होना चाहिए उसको भी मैं समझने की कोशिश करती हूँ। तो बात करना अभी मैंने शुरू किया है, विरोध का भाव कम हुआ है, शायद इस वजह से मैं बात करती हूँ। हाँ, ऐसे ये भी एक समझ विकसित हुई है। ये भी मैंने देखा कि जो मेरी डिसहारमोनी मुझ में जो बन रही थी उसका शरीर पे जो प्रभाव पड़ रहा था, ये बात भी मैंने नोट की। मुझ में जो काफी विचार चलते, गुस्सा विरोध थोड़ा बनने की वजह से फिर काफी विचारों में भगदड़ मची रहती, तो इस वजह से ना तो शरीर में फिर एक ऐसे मुझे ना जकड़न सी, खिंचाव सी, जो हमारे जो ब्रेन से जो नर्व्स निकलते हैं, बायोलॉजिकली पता नहीं मैं सही रख पाऊँगी कि नहीं, बट जो हमारे जो ब्रेन से जो ऐसे नर्व्स निकलते हैं, सो ऐसे मुझे ना एक खिंचाव सी लगता था। और फिर नेक पेन हो रहा है, शोल्डर पेन है, बैक पेन है, फिर कमर में दर्द है, ये काफी चलता रहता। बट कुछ दिनों से मैं ये देख पा रही हूँ, जैसे जैसे वो विचारों में जो भगदड़ मची हुई थी वो कम हुई है। अभी ज्यादातर टाइम मैं भाव को देखने पर लगाती हूँ, तो इस वजह से ये जो मेरा थोड़ा हेल्थ इश्यूज बने हुए थे वो काफी कम हुए हैं। और काफी विचार में जब उलझी रहती थी तो डाइजेशन की भी प्रॉब्लम, कभी-कभी ज्यादा खा लेना, खा लिया करती थी, भूख तो नहीं है बट ऐसे ही खाती जा रही हूँ। हाँ, कभी-कभी ये भी मैंने देखा कि कुछ उलझन इतनी बड़ी हुई थी पहले तो चाय पीने का मैंने, हाँ ऐसे उठ के फिर चाय पी लिया करती थी। ये भी जो है बातें मैंने नोट की, बट अभी वो रिड्यूस्ड हुई है या कम हुई है। जो थर्ड पॉइंटर है, कितने स्टेप्स को साफ-साफ स्वयं में देख पा रहे हैं। तो एक्सरसाइज वन स्टेप वन जो है, be aware, observe your imagination. तो ये जो है स्टेप मैं अभी काफी सहजता से अपने में कर सकती हूँ, काफी क्लियरली साफ-साफ मैं अपने विचार, भाव इसको देख पाती हूँ। घर के काम करते करते, गाड़ी चलाते वक्त, कुछ काम करते हुए कॉलेज में भी लेक्चर ले रही हूँ, तब भी अपने पे ध्यान बना हुआ रहता है कि क्या मुझ में भाव बन रहे हैं, विचार बन रहे हैं। ये स्टेप को मैं काफी क्लियरली सहजता से कर पा रही हूँ। जो स्टेप नंबर टू है एक्सरसाइज वन का, यहाँ पे ये होता है, मान लीजिए कभी गुस्सा हो भी गई, हाँ, तो फिर क्यों आया ये गुस्सा, पहले मैं समझती हूँ, और फिर क्या मुझे ये स्वीकार है ये गुस्से का भाव, ये सवाल मैं अपने आप से पूछती हूँ, तो पता तो चलता ये तो स्वीकार नहीं है, तो फिर आगे फिर स्वीकार नहीं है तो फिर संबंध के भाव ही स्वीकार है, तो इस ऐसे मैं अपने पे काम करती हूँ। एक्सरसाइज वन स्टेप थ्री जो है कि आ, मैं कंफर्टेबल हो हूँ क्या इस वक्त, इस क्षण, जो मुझ में भाव बने हैं उसके साथ मैं कंफर्टेबल हूँ क्या। तो ये जो स्टेप है ये मैं काफी आराम से सहजता से कर पाती हूँ अपनी स्थिति को। हाँ, मेरी स्थिति कैसी बनी है, कंफर्टेबल है क्या नहीं है, अनकंफर्टेबल है क्या, मैं इसको काफी अच्छी तरह से समझ पाती हूँ या भाप लेती हूँ, स्थिति को मैं देख पाती हूँ।
स्टेप नंबर फोर जो है, यहाँ पे मैं अभी भी थोड़ा रुक जाती हूँ। इतनी सहजता से ये स्टेप नहीं होता है। कौन डिसाइड कर रहा है? अभी भी जो लगता है कि बाहरी स्थितियाँ ही मुझे ये करवा रही है, ये जो बहुत गहरे में कहीं तो बैठा हुआ है, तो इस वजह से ना ये काफी सहजता से ये स्टेप मुझसे होती नहीं है, इसलिए मुझे यहाँ पे थोड़ा काम करने की जरूरत है नेक्स्ट सेशन में। स्टेप नंबर फाइव जो है, बहुत बार तो मान्यता के आधार पर ही हमारी भाव फीलिंग्स बनती रहती है। सही समझ के आधार पर बनाने के लिए थोड़ा प्रयास करना पड़ता है या याद करके वो काम करना पड़ता है। स्टेप नंबर जो सिक्स है, कौन से भाव आपको नेचुरली एक्सेप्टेबल है, तो वो तो पता चले है कि रिलेशनशिप, हार्मोनी, कोएग्जिस्टेंस, ये भाव हमें नेचुरली एक्सेप्टेबल है। बट अगर मैं अपने में देखूँ तो सही मायने में उन पर जो काम होना चाहिए वो अभी शायद मुझसे नहीं हो रहा है, तो उस पर अच्छी तरह से काम करने की जरूरत है। स्टेप नंबर सेवन जो है, इस पे भी मुझे काम करने की जरूरत है। थोड़े टाइम के लिए इंश्योर होती है नेचुरली एक्सेप्टेबल फीलिंग, कंटिन्यूटी नहीं बनती है, तो इस पर भी मुझे काम करना पड़ेगा। एक्सरसाइज टू स्टेप वन, मैं और शरीर, ये दो अलग-अलग इकाइयां है, उनके एक्टिविटीज को देखकर ये पता चलता है कि ये दो अलग-अलग रियलिटीज है। स्टेप टू, जो इंटरेक्शन है शरीर और सेल्फ के बीच में, ये काफी अच्छी तरह से मैं समझ पाती हूँ। ये भी देखा है कि ज्यादातर टाइम तो हम अपने में ही बने होते हैं, ज्यादातर टाइम मैं अपने ही विचारों में, इमेजिनेशन में बनी रहती हूँ, और जैसे ही कुछ काम करना है, हाँ, कुछ उस टाइम पे ही हम अपने शरीर को इंस्ट्रक्शन दे देते हैं कि ये काम करना है, उठो, हाँ, ये काम करो, इसको पकड़ो, ऐसे काफी सारे इंस्ट्रक्शंस हम देते रहते हैं। इसका एक एग्जाम्पल बीच में मुझे एक काफी नोट हुआ। मैं हॉल में बैठी थी और कुछ विचार चल रहे थे, मॉर्निंग मीटिंग खत्म हो गई थी, कुछ तो प्रपोजल या कुछ डिस्कशन हुआ था तो उसके बारे में विचार कर रही थी। तो हॉल में बैठी थी, कॉलेज के लिए निकलना था, तो मैंने इंस्ट्रक्शन दे के रखा कि अरे यहाँ किचन में जाने के बाद जो सब्जी का डब्बा है फ्रिज में रखना है, इतना इंस्ट्रक्शन दे के रखा और विचारों में फिर मैं अपने लगी रही। और फिर थोड़ी देर बाद मैं उठी, वो इंस्ट्रक्शन दे के रखी थी शरीर को कि डिब्बा फ्रिज में रखना है, तो मैं वहां जाके वो जो जहाँ पे डिब्बा था वहां जाके रुक गई।
हाँ, फिर मुझे लगा कि मैं यहाँ क्यों रुकी हूँ, तो मुझे फिर याद आया आगे जो इंस्ट्रक्शंस देने थे कि उठाओ डिब्बे को, फ्रिज को ओपन करो, अंदर रखो, फ्रिज का दरवाजा बंद करो, ये इंस्ट्रक्शन शायद मैंने आगे के दिए ही नहीं थे, तो शरीर वहाँ जाके सिर्फ रुक गया, आगे कुछ वो कर ही नहीं रहा था। ऐसे ये एक एग्जाम्पल मुझे नोट हुआ जीने में। स्टेप थ्री जो है, कौन डिसीजन ले रहा है, हाँ? तो मैं ही डिसाइड कर रही हूँ, हाँ? किस संवेदना को पढ़ना है, कि कौन से इंस्ट्रक्शन को देना है, इसका डिसीजन तो मैं ही ले रही हूँ। ये अभी आ, काफी क्लियरली बात नोट हो रही है। जिसे हम इम्पोर्टेंट समझते हैं उन उन्हीं संवेदनाओं को पढ़ते हैं, ये बात भी आ, समझ में आ रही है। स्टेप नंबर फोर, मैं संवेदना नहीं हूँ, मैं संवेदना में नहीं हूँ, बट मुझमें और संवेदना में दूरी है। ये दूरी को अभी शायद मैं देख नहीं पा रही हूँ पूरी तरह से, इस पर अभी ध्यान भी मेरा गया नहीं है, इस पर मुझे काम करना पड़ेगा। स्टेप नंबर फाइव, जो इंटरैक्शन है आउटसाइड वर्ल्ड से वो संवेदना के ही जरिए होता है, ये बात भी समझ में आ रही है। और जो मैं संवेदना को रिसीव करती हूँ उसको जो अर्थ देना है वो भी मैं ही करती हूँ, ये बात भी अभी समझ में आ रही है। स्टेप नंबर सिक्स, जो अर्थ देना है वो हमार हम हमारे संस्कारों के आधार पर ही देते हैं, ये बात भी समझ में आ रही है। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा और अच्छी तरह से काम करना है, क्योंकि मान्यता के आधार पर ही मोस्ट ऑफ the time मैं अर्थ देती हूँ। सही समझ के आधार पर जो अर्थ देना है वो मुझे और अच्छी तरह से शायद सीखना है। नेक्स्ट सेशन में इसके ऊपर मैं अच्छी तरह से काम करूंगी। जो मेरा अर्थ देने का जो पैटर्न है या जो मैंने अर्थ दे रही हूँ, क्या ये सही है या नहीं है, कैसे दिया जाना चाहिए अर्थ सही सही तरीके से, ये मुझे थोड़ा और सीखना है। हमारे जो एक्सेप्टेंसेस होते हैं वो अभी मैं काफी अच्छी तरह से देख पाती हूँ। जिस वातावरण में, जिस घर में, जिस लोगों के साथ, जिस स्कूल में हम पढ़े बले बड़े हुए, तो वहां से ही हमने कुछ एक्सेप्टेंसेस लिए होते हैं। जैसे मेरे मम्मी पापा कुछ बात करते हैं, मेरी दादी, हाँ, वहां से ही जो वातावरण में हम बड़े होते हैं वहीं से ही काफी सारी हमारी एक्सेप्टेंसेस बनी होती है। कुछ बोलने का तरीका, ऐसे ही बोलना सही है, ऐसे अगर कुछ बोला जाता है तो वो गलत ही है। तो हमारे ऐसे कुछ एक्सेप्टेंसेस बने होते हैं। इसका मैं एक एग्जाम्पल यहाँ रखती हूँ कि आ, मेरे पापा जो है काफी शांत है, वो काफी शांति से बातें करना, कुछ आ, हमसे गलती भी हो गई तो समझाते रहते थे। हाँ, तो फिर ऐसे होता था कि कोई इसको छोड़कर, हाँ, कोई शांति से अगर बात नहीं कर रहा है, ये मेरा गहरा एक्सेप्टेंस है, इसको छोड़कर अगर थोड़ा भी वो वॉइस में अप डाउन हो गया तो ऐसे लगता रही ये गलत है, हाँ देखो कुछ तो ठीक नहीं है, ये गलत है। तो हमारे ना ऐसे काफी एक्सेप्टेंसेस बने होते हैं, हाँ, जो तो वो एक्सेप्टेंस को छोड़कर थोड़ी भी अगर बात हम रिसीव करते हैं तो वो हमें स्वीकार नहीं होती। ये अभी मैं देख पा रही हूँ या समझ पा रही हूँ। मैंने ना एक और एक संस्कार यहाँ पे देखा और काफी मुझे थोड़ा सा खुद में ही लगा, अरे देखो कितने सारे संस्कार अपने में बने हुए हैं। और तो क्या होता था, शाम को कॉलेज से मैं आ गई तो पाँच बजे तक आ जाती हूँ, फिर आके जो अपना काम करना है, चाय वगैरह बच्चों का कुछ काम वगैरह स्टार्ट हो गया, और सात एक बजे मेरे हस्बैंड आ जाते हैं। हम्म, तो जैसे ही मेरे हस्बैंड आ गए, उनकी आवाज सुनी मैंने या वो आ गए, तो मैंने एक बात यहाँ नोट की ना कि एकदम से ना उनकी आवाज सुनी या वो आ गई तो फिर मेरा जो है ना ऐसे फेशियल एक्सप्रेशंस ऐसे बन जाता था कि अरे मैं थक गई हूँ, अभी दिन भर मैं काम करके कितना मैं ऐसे थक गई हूँ। तो फेशियल एक्सप्रेशंस भी चेंज हो रहे हैं, थके हुए, और ऐसे लग रहा है अपने आप में ही मैं काफी थक गई हूँ। तो मैं मैंने ये नोट की बात, अरे अब तक तो मैं काफी एक्टिवली या कुछ नहीं लग रहा था, तो अभी क्यों लग रहा है? तो कहीं तो ना ये एक संस्कार मुझमें बना था। फिर मैंने ऐसे दो तीन बार इसको देखा, नोट किया। हाँ, अच्छा हुआ कि मैंने शायद वहां पे कुछ रिएक्शन नहीं दी, तो वो जो संस्कार था वो अभी चला गया है। अभी ऐसे कुछ नहीं होता है, जो स्थिति पहले बनी थी वही कंटिन्यू में मेरी चलती रहती है, मेरे काम चलते रहते हैं। तो ये एक संस्कार को मैं देख पाई। ऐसे हमारे में काफी मुझे लगता है गहरे गहरे संस्कार है और वो ऐसे उभर कर आते हैं, बस उसको देखने की जरूरत है। स्टेप नंबर जो सेवन है, एक्सरसाइज टू, कि इस स्टेप को जो है मैं अभी सिर्फ कल्पनाशीलता में ही चित्रित कर पा रही हूँ। स्पेस है, हम सब हम सब इकाइयाँ इसमें संपृक्त है, इसका सिर्फ मैं इमेजिनेशन में ही इसकी इमेज क्रिएट कर पा रही हूँ, इस पर भी मुझे काम करना है। नेक्स्ट जो पॉइंटर है, सुख स्वभाव है या प्रभाव, इस बिंदु पर कितनी स्पष्टता बनी। इस बार इस पॉइंटर पे मुझे काफी स्पष्टता बन रही है। सुख तो मेरा स्वभाव ही है, हाँ, जो मेरा स्वभाव मतलब स्वयं में स्थापित भाव, हाँ, कौन से स्वयं में स्थापित भाव है? संबंध, व्यवस्था, सहअस्तित्व, ये स्थापित है, है मुझमें, बस मैं उसको देख नहीं पा रही हूँ। हाँ, काफी सारे जो अनचाहे अनर्गल भाव हमने बनाए समझ के अभाव में, गुस्सा, विरोध, इरिटेशन, इस वजह से जो मुझमें जो स्थापित भाव है, इन्हीं भाव से मुझे सुख मिलता है, उन भाव को मैं देख नहीं पा रही हूँ, तो सुख मेरा स्वभाव ही है। ये क्लैरिटी अभी थोड़ी थोड़ी बन रही है। यदि सुख स्वभाव है तो किस रूप में उसको स्वयं में सुनिश्चित करने के लिए क्या कार्यक्रम कर रहे हैं, ये जो पॉइंटर है। तो सुख तो मेरा स्वभाव है, स्वयं में स्थापित भाव, जो संबंध, व्यवस्था, सहअस्तित्व का भाव, उसको सम देखने के लिए अपनी योग्यता को बढ़ाना पड़ेगा, समझ को विकसित करना पड़ेगा, अपने पे मुझे और बहुत काम करने की जरूरत है, ये बात भी, और उसके लिए जो कार्यक्रम है वो भी करने की जरूरत है। ये बात अभी समझ में आ रही है। हमारा कितना कार्यक्रम अभी भी अनुकूल प्रभाव जुटाने के अर्थ में है। अभी की जो स्थिति मैं देखती हूँ तो मुझे लगता है कि बहुत कम या ना के बराबर है, या बहुत कम है। प्रभाव तो अभी भी शायद हो सकते हैं, तो उसको भी मुझे थोड़ा समझना पड़ेगा। अभी तो लग रहा है कि मैं प्रभाव में नहीं हूँ, संवेदना या भाव से जो प्रभावित हुआ करती थी पहले, काफी हद तक कम हुआ है। नेक्स्ट पॉइंटर, हमारा कितना कार्यक्रम अभी मैं के अर्थ में या कितना शरीर के अर्थ में है। तो मैं के अर्थ में जो कार्यक्रम है वो तो मुझे लगता है self exploration, self investigation, experiential validation, ये तो लगातार किया जा सकता है। हाँ, जितना हम घंटे सोते हैं, मान लीजिए छह या एट घंटे, उसको छोड़कर तो दिन भर हम ये कर ही सकते हैं, और मैं ये कर भी रही हूँ। और शरीर के अर्थ में जो कार्यक्रम है, जैसे जॉब करना, खाना बनाना, सोना, हाँ, इन बातों को इतना ही मैं शायद शरीर के अर्थ में कार्यक्रम कर लिया करती हूँ। इसको छोड़कर जो बाकी टाइम है, हाँ, या कंटिन्यूएशन में तो हम मैं के अर्थ में कर ही सकते हैं।
जो कमिटमेंट है उसके बारे में जितनी मेरी योग्यता है या उसके अनुसार मैं भागीदारी करना जरूर चाहूँगी और मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि मैं बहुत अच्छी तरह से मैं अपनी भागीदारी कर पाऊँ। और अभी जो है अगर दिन में अगर मैं देखूँ तो एक घंटा तो मैं निकाल सकती हूँ, एक या दो घंटा भागीदारी के लिए, तो ये मेरा कमिटमेंट रहेगा। जी नमस्ते भैया।
जी जी धन्यवाद दीदी, बहुत ही सुंदर शेयरिंग को आपने रखा और जिस तरह से आप संस्कारों को अभी बहुत गहरे में देख पा रही हो, ये सभी के लिए एक बहुत मतलब अच्छी पार्ट है कि हम सभी मतलब इसको देखने का प्रयास करेंगे। तो धन्यवाद दीदी। मैं अभी कुमार भैया को आमंत्रित करता हूँ कि दीदी के शेयरिंग के बारे में अपनी बात को रखें।
जी नमस्ते सभी को। दीदी की शेयरिंग अच्छी रही। एक अच्छी बात ये भी रही कि ये जो बैच एट का सेशन चला उसमें दीदी ने आ, काफी नियमित रूप से सुबह का सत्र अटेंड किया है, अपनी बातों को रखा भी है और इस दौरान गहनता से अपने ऊपर काम किया है, जैसा आपकी शेयरिंग से भी दिखाई दिया। ये भी दिखाई दिया कि दीदी कल्पनाशीलता में काफी भगदड़ रहा है, काफी उतार चढ़ाव या स्वयं में मंथन या मुझे लगता है थोड़ा ओवर थिंकिंग की भी स्थिति रही है और इससे निकलने का प्रयास कर रही है। उसी क्रम में बहुत सारी बातों को अपने साथ जीने से जोड़कर देखने का प्रयास भी कर रही है। थोड़ा समय भी लगेगा। उसमें मुझे ऐसा लगता है कि विचारों में जाकर कहीं या तो स्वयं को दोषी मानना या दूसरे को दोषी मानना, ये वाली स्थिति काफी रही है और उसे निकलने का प्रयास कर रही है।
हम्म।
क्यों, ठीक कर रहा हूँ दीदी?
जी जी यस भैया।
जी। उसके स्थान पर यदि हमें समाधान दिखने लगे
हम्म।
और हम समाधान करके विचार करने लगे तो इतना विचारों का बोझ नहीं रहता और हमारे जीने में एक स्फूर्ति आने लगती है। हमें समाधान दिखता है, तत्पर हम भागीदार हो जाते हैं।
हम्म।
उसमें अभी थोड़ा सा मुझे लगता है समय लग सकता है। दीदी पहले भी बैच सिक्स में भी अटेंड करती रही, उसके पहले भी शेयरिंग होती रही, पर्सनली भी दीदी से बात होती रही। तो इस अभ्यास को और विधिवत करने की जरूरत है और साथ में ही भागीदारी करने की जरूरत है। वो एक फेज अभी थोड़ा सा ड्यू है जिसमें हमको श्रम ना करना पड़े स्वयं में।
हम्म। हम्म।
कैसे भी कोई इशू आता है, समस्या आती है और हम तत्क्षण उसका समाधान देख पाए, और तभी हो पाता है जब हम संबंध को सहज रूप से देख पाते हैं।
हम्म।
अभी संबंध के बारे में कुछ मान्यताएं हमारी बनी रहती हैं जिसको हम कई बार क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं और उसके साथ फिर इन बातों को जोड़कर अपने आप को समाधानित करने का प्रयास करते हैं, इसलिए ओवर थिंकिंग हो जाती है या इसलिए बहुत ज्यादा उधेड़बुन में चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर सहज रूप से दिख जाए संबंध कि संबंध तो है ही, और सिर्फ परिवार के अंदर नहीं परिवार के बाहर भी है, मानव मात्र के साथ संबंध तो है ही, और संबंध मैं का मैं से है।
हम्म। हम्म। हम्म,
इसमें थोड़ा मुझे लगता है कि मूल्यांकन में कुछ मान्यताएं अभी बाधा पहुंचा रही हैं, तो इसलिए हम संबंध को फैल के नहीं देख पा रहे, संबंध को मैं सा, मैं का मैं से नहीं देख पा रहे।
जी।
और कुछ हमने मतलब एक ये भी रहता है कि स्वीकृतियां भी हैं कि परिवार ठीक से चले, परिवार में इसी विधि से चले, है ना, कुछ बिगड़े नहीं, एक सीमा से अधिक कभी कोई डैमेज ना हो, इस तरह की चीजों को लेकर भी हम बहुत कंसर्न हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और उसमें कई बार ये होता है कि फिर हम खुद में भी परेशान होते हैं, दूसरे के ऊपर इम्पोज करने लगते हैं, जबकि हम अगर दूसरे की सहज स्वीकृति को उजागर होने दें अपने संवाद में या दूसरे के द्वारा भी, ठीक है, थोड़ी देर हमने उसको फ्रीडम दिया और देखा क्या कर पाता, फिर मूल्यांकन किया, तो उससे भी कई स्थितियों से हम उभर पाएंगे परिवार में, वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन में।
हम्म।
तो थोड़ा सा इसको और विधिवत करने की जरूरत है, संबंध को और स्पष्ट रूप से देखने की जरूरत है, व्यवस्था को भी और स्पष्ट रूप से देखने की जरूरत है।
हम्म।
व्यवस्था बनी ही हुई है अस्तित्व में, उसे हमें अलग से बनाना नहीं है।
हम्म।
परिवार की व्यवस्था उसका एक सहज फलन है अस्तित्व की व्यवस्था का।
हम्म।
हम जितना स्वयं व्यवस्थित होते हैं उतना परिवार भी व्यवस्थित होने लगता है।
हम्म।
थोड़ा बहुत बीच में ऐसा हो सकता है कि आपको ऐसा लगे या दूसरों को ऐसा लगे कि है ना कुछ अप्रत्याशित जैसा चीजें हो रही हैं, परंतु उसमें भी अगर हमको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है तो हम दूसरे को हर संवाद में दिखा पाते हैं कि देखो है ना, इसमें सुख की निरंतरता है कि नहीं, इसमें सम्मान है कि नहीं, इसमें परतंत्रता है या स्वतंत्रता है, तो वो चीज होगा।
हम्म, हम्म,
मुझे लगता है इसके लिए वर्कशॉप लेना आपके लिए काफी उपयोगी रहेगा इस उधेड़बुन से निकलने के लिए।
जी। जी।
तो वो अगर आप थोड़ा सा उस पर ध्यान दें तो उससे और अच्छी गति बनेगी। और वैसे तो काफी ईमानदारी से आपने पूरी बात रखी है ना।
जी।
आपने पहले कहा था कि बेटी भी शेयर करने वाली है, करेंगे अभी?
हाँ। हाँ, दो मिनट हाँ भैया, वो थोड़ी उसकी तबीयत ठीक नहीं, इस वजह से बह रही कह रही।
अच्छा अच्छा, क्योंकि अच्छी बात यह है कि दीदी के प्रयासों से बेटी ने भी पूरा सत्र सुना है, मोर और लेस।
हाँ। हाँ हाँ, उसने रेडी भी किया भैया, रात तक बैठी थी।
अच्छा <laughs> नहीं तो फिर बुला लीजिए, हम लोग सुन लेते हैं दो मिनट।
हाँ। हाँ हाँ, दो मिनट में बुला लेती हूँ, देखती हूँ।
जी जी, तब तक कि नहीं या कोई प्रश्न हो या कोई शेयरिंग हो तो रख दें, तब तक दीदी जुड़ जाएगी। जी जी भैया, यशवंत भैया,
जी जी भैया, तो
एक मेजर ब्रेक थ्रू है मैं कहूंगा। दीदी थोड़ा कंसर्न थी बेटी की समझ को लेकर, और बेटी ने सुना है, इनके प्रयासों की सफलता है ये।
अ, यशवंत भैया, अ, मेरी लड़की थोड़ा बात रखेगी।
हाँ। हाँ जी।
नमस्ते सभी को, मेरा नाम गौरी जाधव है और अ, मैं फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में अ, पढ़ रही हूँ। फर्स्ट ईयर एमबीबीएस कर, का कोर्स कर रही हूँ। सो अ, अ, पिछले मंथ में मैंने यूएचवी के जो रिकॉर्डेड वीडियोस थे वो अटेंड लाइक वो सुने थे अ, एक दो वीडियोस और उसके बेसिस पे मैंने अ, अ,
ये समझ।
ये समझा कि अ, सुख जो है वो स्वभाव होता है और जब वो स्वभाव होता है तो फिर उसकी निरंतरता रहती है कांस्टेंट रहता है। अ, और हारमोनी लाइक हम उससे हारमोनी अटेन कर सक करते हैं एक कंटिन्यूटी रहती है। और जब अ, वो प्रभाव होता है तो फिर उसकी कोई निरंतरता निरंतरता नहीं रहती है टेम्पररी रहता है डिपेंडेंसी रहती है और कांस्टेंट नहीं रहता। हम्म, सुख स्वभाव तभी हो सकता है जब अ, हमारी सही समझ होगी सही विचार होंगे और दूसरे के प्रति प्रति सही फीलिंग्स होंगे। इस प्रपोजल के बेस पर अ, मेरे अ, मैंने बहुत लाइक अपने में चेंज पाया है। जैसे कि अ, हम्म, मैंने अपने में देखा है कि अ, मुझमें कंपटीशन की फीलिंग होती थी होती है और कंपटीशन और अ, दूसरे के लाइक लाइक इमोशंस पर डिपेंडेंसी होना एंड then एक डोमिनेंस की फीलिंग जो अ, मैंने अपने में अ, देखी है। एंड वो ऑब्जर्व करके मैं लाइक दूसरों के प्रति सही भाव इस्टेब्लिश कर पाई हूँ। एक बार मेरी फ्रेंड ने हॉस्टल में मेरी साइकिल लेके गई थी मुझे बिना बताए। सो मैं उसके ऊपर बहुत गुस्सा हो गई थी। बट मैंने वो गुस्सा गुस्सा व्यक्त न करके उसे अ, उसे रिस्पॉन्स उसको अ, उसको अच्छी तरीके से लाइक डील किया। उसमें उस पर रिएक्ट नहीं किया मैंने उसका लाइक रिस्पॉन्ड किया। उसको मैंने विदाउट लाइक गेटिंग एंग्री मैंने उसको उस चीज को उस चीज पर समझाया कि ये जो उसने किया वो सही नहीं था। नहीं तो फिर अगर अ, मेरे पास अगर ये प्रपोजल नहीं होता तो फिर मैं उसके ऊपर रिएक्ट करती और जो हमारा संबंध था फ्रेंडशिप का वो अ, अ, वो अ, अच्छी लाइक वो मेंटेन नहीं होता। सो इस वे में मैंने उस चीज को हैंडल किया। एंड एग्जाम्स के पहले पहले थोड़ा सा लाइक ओवर थिंकिंग जो होता था वो काफी हद तक लाइक कम हो गया। एंड लाइक मैंने एक uh, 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 खुद में लाइक कॉन्फिडेंस पाया एंड जो थॉट्स थे वो भी स्टेबलाइज हो गए काफी हद तक on the basis of this proposal.
जी जी भैया, शायद अगली बार और अच्छी तरह से रख पाऊँगा। जी।
जी दीदी मतलब लेकिन बहुत ही बढ़िया रही बिटिया की भी शेयरिंग।
जी, बहुत बढ़िया शेयरिंग बेटा। अगली बार हम लोग चाहेंगे आप पूरा सत्र अटेंड करें और गहराई में आप शेयरिंग करें। बहुत ही अच्छा।
Thank you.
जी।
धन्यवाद दीदी। तो सभी साथियों का इस सत्र में उपस्थित रहने के लिए धन्यवाद। अ,